लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए tv1India Live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए। दोस्तों नमस्कार, muddekibaat में आपका स्वागत है। मैं हूं सुधीर शर्मा। आज मैं एक ऐसे मुद्दे पर बात करूंगा जो मीडिया की भूमिका से जुड़ा है, उस मीडिया से जिसे लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहते हैं और जनता जिसे अपना असली नुमाइंदा मानती है। आपने भी अनुभव किया होगा कि जब पीड़ित लोग पुलिस, प्रशासन और मंत्रियों से गुहार लगाकर थक जाते हैं, तब वे मीडिया के पास आते हैं। उन्हें भरोसा होता है कि मीडिया निष्पक्ष होकर उनकी बात जरूर सुनेगी और न्याय दिलाने में मदद भी करेगी। यह कहना गलत नहीं होगा कि जब जनता के लिए मीडिया आखिरी अदालत होती है, जो फैसला तो नहीं सुनाती फिर भी न्याय दिलाती है। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि कुछ पत्रकारों की करतूत से पूरी मीडिया जमात गालियां सुनती है, जैसा कि आज नवी मुंबई में देखने को मिल रहा है। नवी मुंबई के सैकड़ों प्रकल्पग्रस्त आज मीडिया के खिलाफ आंदोलन करने में लगे हैं। सोशल मीडिया पर गालियां दे रहे हैं, दलाल कहकर संबोधित कर रहे हैं। दरअसल यह मामला 30 मार्च से भभक गया है। इंडियन एक्सप्रेस ग्रुप का एक लोकप्रिय अखबार है लोकसत्ता, जिसके नाम का मतलब होता है जनता की सत्ता, यानी जनता को न्याय दिलाने वाली सत्ता का समर्थक। VikasMhadik जी इसके सीनियर पत्रकार हैं। उन्होंने नवी मुंबईकरों की आवाज बुलंद किया है, खबरों को निडरता से छापकर लोगों को न्याय दिलाने का काम किया है। हालांकि इस बार उन्होंने Cidco का महिमा मंडन करते हुए लोकसत्ता में ऐसा कुछ लिख दिया है कि जिससे सब नाराज हो गए। उन्होंने लिखा है कि प्रकल्पग्रस्त कृतघ्न है। कृतघ्न का अर्थ होता है कि एहसान फरामोश। इंग्लिश में उसे अनग्रेटफुल कह सकते हैं और उर्दू में नाशुक्रा। उनके पूरे लेख में यही है कि प्रकल्पग्रस्तों ने Cidco के साथ एहसान फरामोशी कर दी है, क्योंकि Cidco ने PAP के लिए इतना कुछ कर दिया है, फिर भी आभार जताने की बजाय प्रकल्पग्रस्त उसे अभिशाप बता रहे हैं। तो सवाल यह है कि क्या Cidco ने प्रकल्पग्रस्तों के साथ वाकई ऐसा कुछ कर दिया है जिसका आभार जताने की बजाय वे एहसान फरामोश हो गए हैं? क्या VikasMhadik को सारे पीड़ित प्रकल्पग्रस्त एहसान फरामोश दिखते हैं? VikasMhadik को Cidco का विकास दिखता है, बिल्डरों का नियमानुसार विकास दिखता है, लेकिन प्रकल्पग्रस्तों के तोड़े जा रहे घर, भूमिहीन होता हुआ उनका अस्तित्व और खत्म होते हुए पुश्तैनी मकान क्यों नहीं दिखते? क्या VikasMhadik को न्याय के लिए दर दर भटकते हुए प्रकल्पग्रस्त नहीं दिखते? क्या VikasMhadik को Cidco की चौखट पर अपने दस्तावेज लेकर अपनी जमीनों का हक मांगते और अधिकारियों के सामने बार-बार गिड़गिड़ाते हुए PAP नजर नहीं आते? Cidco उनको एहसान करने वाली नजर आती है, लेकिन 50 सालों से प्रकल्पग्रस्तों को उलझाकर भटका रही Cidco क्यों नहीं दिखती?
दरअसल प्रकल्पग्रस्त पीड़ित हैं, Cidco की मनमानी और बेरुखी से जले हुए हैं। ऐसे में VikasMhadik का आर्टिकल इस जले पर नमक छिड़कने वाला है। यह मामला 17 मार्च को Cidco के स्थापना दिवस से पैदा हुआ है। इस दिन नवी मुंबई के 95 गांवों के पीड़ित प्रकल्पग्रस्तों ने काला दिवस मनाया। Cidco के वादों को याद दिलाते हुए उसकी नाफरमानी पर सवाल उठाए, मुर्दाबाद के नारे लगे, Cidco चले जाओ की आवाज बुलंद हुई। यह सब उन प्रकल्पग्रस्तों की पीड़ा और वेदना की आवाज थी जिनकी जमीनें तो ले ली गईं, लेकिन आज तक उनका समुचित यानी 100% पुनर्वसन नहीं हुआ। वे आज भी पूरा न्याय मांग रहे हैं, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही है। तमाम मीडिया संस्थान इन मुद्दों पर लिख लिख कर खामोश बैठ गए हैं, लेकिन जो पीड़ित और न्याय से वंचित हैं वे आज भी आंदोलन कर रहे हैं, काला दिवस मना रहे हैं। हमने tv1india के माध्यम से इन पीड़ित प्रकल्पग्रस्तों के आंदोलन को मंच दिया और उनकी आवाज Cidco और सरकार तक पहुंचाने की कोशिश की। tv1india आगे भी प्रकल्पग्रस्तों और नवी मुंबईकरों के साथ कदम से कदम मिलाकर इसी तरह खड़ा रहेगा। बिना डरे, बिना झुके हुए हम प्रकल्पग्रस्तों के न्याय के लिए आवाज उठाते रहेंगे। हम यह भी जानते हैं कि सिक्के के दो पहलू हैं, जिसमें दूसरा पहलू Cidco के विकास का भी है। Cidco ने नवी मुंबई शहर बसाया, railway station, Palm Beach road, garden बनाए, मेट्रो रेल और एयरपोर्ट जैसी सुविधाएं तैयार कर रही है। इसकी तारीफ होनी ही चाहिए। लेकिन सच यह भी है कि इस विकास की आड़ में Cidco ने ऐसा बहुत कुछ किया है जो रेशम के गलीचे में टाट के पैबंद की तरह साफ दिखता है। प्रकल्पग्रस्तों का अधूरा पुनर्वसन, गांवठानों का अधूरा विस्तार, सामाजिक उपयोग के लिए भूखंडों की बिक्री, बड़े बिल्डरों और दबंगों की कुछ सामाजिक संस्थाओं को हॉस्पिटल और शिक्षण संस्थानों के लिए कौड़ियों के दाम पर भूखंडों का आवंटन और उस पर हो रही मनमानी पर खामोशी, कारपोरेट घरानों पर मेहरबानी जैसे तमाम मुद्दे आज भी जीवंत हैं। क्या हम इन मुद्दों को झुटला सकते हैं? तो सवाल यह है कि क्या कोई भी कानून का जानकार, कोई भी ब्यूरोक्रेट, कोई भी नेता या कोई भी VikasMhadik जैसा सीनियर पत्रकार अपने सीने पर हाथ रखकर यह कह सकता है कि Cidco ने प्रकल्पग्रस्तों के साथ पूरा न्याय किया है? क्या Cidco ने गांवठानों के विस्तार को पूरा किया है? क्या प्रकल्पग्रस्तों का 100% पुनर्वसन किया है? क्या 95 गांवों के प्रकल्पग्रस्तों की जमीनों का मामला 100% निपटा लिया गया है? क्या प्रकल्पग्रस्तों के विकास के लिए जो जो वादे किए गए थे वे 100% पूरे हुए हैं? क्या अपनी जमीन देने वाले 100% प्रकल्पग्रस्तों को मुआवजा दे दिया गया है?
यदि नहीं तो फिर प्रकल्पग्रस्तों को अपने हक के लिए आवाज उठाने पर उन्हें कृतज्ञ या एहसान फरामोश कहना कितना सही है? संविधान कहता है कि पत्रकार जनता के नुमाइंदे हैं, लोकतंत्र के असली प्रहरी हैं और मीडिया के अदालत में न्याय दिलाने वाले जज हैं। तो क्या लोकसत्ता के सीनियर पत्रकार VikasMhadik ने वाकई Cidco का महिमा मंडन कर प्रकल्पग्रस्तों को न्याय दिलाने का काम किया है? अगर गौर करें तो लोकसत्ता समूह के संपादक लगातार सरकार और कारपोरेट घरानों के बारे में बड़ी खबरें छापते रहे हैं, आलेख लिखते हैं, लेकिन उनका झुकाव सदैव आम जनता के हितों की ओर रहता है। फिर Cidco से जुड़े आर्टिकल में यह संतुलन क्यों नहीं दिखता? प्रकल्पग्रस्तों को लगता है कि Cidco ने काला दिवस आंदोलन से खराब हुई अपनी छवि को धोने के लिए ही सीनियर जर्नलिस्ट VikasMhadik का इस्तेमाल किया और लोकसत्ता के आर्टिकल के जरिए नवी मुंबईकरों के बीच अपनी छवि चमकाने की कोशिश की। Cidco एमडी संजीव मुखर्जी ने खुद लोकसत्ता के आर्टिकल प्रकल्पग्रस्त कृतज्ञ को अपने अकाउंट से ट्वीट किया, जो इसका संकेत देता है। आखिर इस आर्टिकल पर मंथन क्यों नहीं होना चाहिए, जिसने सभी मीडिया कर्मियों की नीयत को दागदार कर दिया है और पीड़ित प्रकल्पग्रस्तों की नजर में गुनहगार बना दिया है। हम एक पत्रकार के तौर पर VikasMhadik के साथ हैं, लेकिन उनके निजी आर्टिकल ने जो विद्वेष पैदा किया है हम उसकी खिलाफत करते हैं, क्योंकि प्रकल्पग्रस्त पीड़ित हैं, Cidco की मनमानी और बेरुखी से जले हुए हैं। ऐसे में VikasMhadik का आर्टिकल उनके जले पर नमक छिड़कने वाला है। tv1india के जरिए अगर हम इस पर कुछ मरहम लगा सकें तो यह हमारा सौभाग्य होगा। आज के muddekibaat में बस इतना ही। अगली बार हम फिर किसी दूसरे मुद्दे पर आपसे दोबारा रूबरू होंगे। तब तक दीजिए हमें इजाजत, लेकिन ताजा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए tv1india। नमस्कार।